दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Sony A7M IV camera की। मैं इसे पिछले चार महीने से कंटिन्यूसली यूज़ कर रहा हूँ और इस कैमरा को आए जो है करीब ढाई साल के ऊपर हो चुका है। लेकिन अगर मैं कहूँ आपसे कि ये कैमरा 2024 में still very very relevant camera है and I think it is the best camera for hybrid shooter. तो काफ़ी सारे लोगों ने मुझे पूछा है कि सर अगर हमारे पास में सिर्फ एक ही कैमरा का बजट हो जहाँ पे हमें फ़ोटोज़ भी शूट करने हैं और हमें वीडियोस भी प्रो लेवल पे शूट करने हैं तो कौन सा कैमरा अच्छा रहेगा। तो सबसे पहले जो कैमरा मेरे दिमाग में आया वो है दोस्तों Sony A7M IV। अब ये इसलिए मैं नहीं कह रहा हूँ क्योंकि मैं इस कैमरा को यूज़ कर रहा हूँ, जो भी मेरा एक्सपीरियंस रहा पिछले चार महीने में या उसके पहले मैंने जब जितनी बार भी इसके ऊपर शूट किया वो सारी चीज़ें मैं आज आपको बताने वाला हूँ एकदम ऑनेस्ट रिव्यू के साथ, क्यों ये कैमरा मुझे 2024 में बहुत ही रेलेवेंट लगता है जबकि काफ़ी सारे कैमरा उसके बाद में रिलीज़ हो चुके हैं। अब वैसे तो Sony A7 IV पे आपने हज़ारों वीडियो अब तक देख चुके होंगे, लेकिन आज मैं जिन पॉइंट्स के बारे में बात करूंगा, जो हाइलाइट्स के बारे में बात करूंगा, वो मुझे काफ़ी इंपॉर्टेंट लगी और मुझे लगा कि आपके साथ वो सारी चीज़ें शेयर करनी चाहिए, क्योंकि काफ़ी सारे लोग जो चैनल पे लिखते हैं कि सर हम ये अच्छा कैमरा ढूंढ रहे हैं, तो वो जो पॉइंट्स होते हैं एक अच्छा कैमरा ढूंढने के, तो मैंने सोचा इसके वो मैं पॉइंट्स आपको हाईलाइट करके ज़रूर बताऊं। सो जो सबसे पहला पॉइंट निकल के आता है दोस्तों वो है इसका मेगापिक्सल काउंट। अब ये जो कैमरा है आ रहा है 33 मेगापिक्सल सेंसर के साथ में। आप जैसे मैं एक प्रोफेशनल फोटोग्राफर हूँ, फैशन फोटोग्राफी करता हूँ, ई कॉमर्स फोटोग्राफी करता हूँ, ब्यूटी एंड हेयर फोटोग्राफी करता हूँ, क्लोजअप शॉट्स लेता हूँ, प्रोडक्ट फोटोग्राफी करता हूँ, तो वहाँ पर 33 मेगापिक्सल्स मेरे लिए बहुत ही काफ़ी होते हैं और बहुत ही मैं कह सकता हूँ कि एक सही नंबर है। क्योंकि जब आपको कई बार जो है ब्लोअप्स बनाने पड़ते हैं, कई बार आपको पिक्चर्स को एनलार्ज करना पड़ता है, उसके बड़े प्रिंट्स बनाने पड़ते हैं, तो वहाँ पर 33 मेगापिक्सल्स मुझे बहुत ही अच्छे से सपोर्ट करते हैं। दूसरी चीज़, अगर मुझे अपनी इमेजेस को क्रॉप भी करना है, जैसे कि आजकल Instagram पे या ऑनलाइन पोर्टल्स के लिए जब मैं फ़ोटो शूट करता हूँ तो मैं अपनी ज़रूरत के हिसाब से इमेजेस को क्रॉप भी कर लेता हूँ, क्योंकि मेरे पास में 33 मेगापिक्सल्स हैं। क्रॉपिंग के बाद भी मेरे पास में करीब 24-25 मेगापिक्सल्स या अगर 20 मेगापिक्सल्स भी बचते हैं तो still I am not losing any quality. तो वहाँ पर मेरी क्वालिटी भी मेंटेन रहती है, क्रॉपिंग का बेनिफिट भी मिलता है और मेरे पास में जो है काफ़ी सारे ऑप्शंस रहते हैं जहाँ पर मैं अपनी क्वालिटी को, इमेज की क्वालिटी को अच्छे से प्रिजर्व कर पाता हूँ। तो ये चीज़ मुझे इसमें काफ़ी अच्छी लगी, क्योंकि अगर आप देखेंगे अभी कुछ कैमराज आए हैं इसी कैटेगरी के अंदर, लेकिन वहाँ मेगापिक्सल्स आप देखोगे तो आपको 20 या 24 मेगापिक्सल्स के ऊपर वो कैमराज नहीं है। तो मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि 20 या 24 मेगापिक्सल्स पे आपको अच्छी फोटोग्राफी नहीं मिलती शूट करने के लिए, बट 33 मेगापिक्सल्स एक ऐसा नंबर है जहां पर आप प्रोफेशनल फोटोग्राफी के ऊपर कंप्लीटली इस कैमरा पे डिपेंड हो सकते हो विदाउट एनी फियर।
अभी आपने देखा मैंने यहाँ पर अभी कुछ पिक्चर्स शूट किए हैं। अब इन पिक्चर्स को शूट करके आपको दिखाने का ये मतलब था क्योंकि अब मैं बात करना चाह रहा हूँ इसके दूसरे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट की जो मुझे इसमें काफ़ी अच्छी लगी, वो है दोस्तों Sony A7M IV की कलर साइंस। अब काफ़ी सारे लोगों को ये गलत फहमी रहती है कि यार सोनी की जो कलर साइंस है वो उतनी अच्छी नहीं है as compare to some other brands. But यहाँ मैं आपको बता दूँ कि Sony A seven S three से जो है काफ़ी इंप्रूवमेंट आया है सोनी की कलर साइंस में and Sony A seven M four की कलर साइंस जो है वो अल्टीमेट है दोस्तों। आप देख पा रहे हो स्क्रीन के ऊपर हमने जो भी colours because being a fashion photographer मेरे लिए स्किन टोन्स है वो बहुत मैटर करती है, चाहे मैं मॉडलिंग पोर्टफोलियो शूट कर रहा हूँ या मैं किसी भी तरह का जो है अपना फैशन फोटोग्राफी का असाइनमेंट कर रहा हूँ, वहाँ पे मॉडल्स का जो स्किन टोन है वो मेरे लिए बहुत ही मैटर करता है। एंड स्टूडियो फोटोग्राफी के अंदर भी आप देख पा रहे हो मैंने जो कुछ पिक्चर्स निकाले हैं Sony A7M IV के साथ, वहाँ पर आप देखो कितने अच्छे स्किन टोन्स हमको मिले हैं। तो स्टूडियो के अंदर आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो मैंने जो है स्टूडियो स्ट्रोब्स का यूज़ किया है और उसके साथ साथ मैंने अपना Sony A7M IV का कैमरा, तो स्टूडियो स्ट्रोब्स के साथ भी जो है मुझे इतने अच्छे और नेचुरल कलर्स मिले हैं, मॉडल के स्किन टोन्स आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, उसने मुझे खास तौर पे इम्प्रेस किया। और जब मैं शूट कर रहा था नेचुरल लाइट में और वहाँ पर मैंने फ्लैश को भी जो है इंक्लूड किया, यानी कि नेचुरल लाइट प्लस फ्लैश के साथ मैंने कुछ पिक्चर्स लिए, आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, वहाँ भी मुझे जो है स्किन टोन इसका बहुत ही नेचुरल लगा, मॉडल्स का जो स्किन का टोन निकल के आया है। सो कलर्स जो है इसके बहुत ही नेचुरल मुझे नज़र आए और इस चीज़ ने भी मुझे इस कैमरे के बारे में जो है सोचने पे मजबूर किया कि काफ़ी जो है इम्प्रूवमेंट किया गया है। So if you compare with any brands और इवन सोनी की अगर आप प्रीवियस मॉडल से भी कंपेयर करोगे जो सोनी के ए सेवन टू थे या ए सेवन थ्री से, तो वहाँ से और ए सेवन फोर का जो कलर साइंस है उसमें आपको बहुत ही अंतर नज़र आएगा। तो यहाँ पर ओवरऑल बॉटम लाइन ये है कि कलर साइंस जो है वो बहुत ही अच्छी है, बहुत ही सटल कलर आपको मिलते हैं। बस आपको थोड़ा बहुत जो है प्रैक्टिस करना पड़ेगा अपने सेटिंग्स के साथ में, अपने एक्सपोजर ट्रायंगल के साथ में, and I am sure you will be able to get beautiful skin tones. अब यहाँ जो भी पिक्चर्स मैंने आपको दिखाए हैं वो सारे पिक्चर्स मैंने Sony A7M IV पे रॉ फॉर्मेट पे शूट किए हैं। तो अगर आप रॉ पे शूट कर रहे हो 33 मेगापिक्सल्स आपके पास में, उसके बावजूद भी जो है ये आपकी हार्ड डिस्क को बुरी तरह से फिल नहीं करता है। हालांकि साइज़ थोड़ा बड़ा हो जाता है बिकॉज 33 मेगापिक्सल्स पे आप शूट कर रहे हो, but if you compare like जैसे Sony A seven R five sixty one mega pixel का है, तो वहाँ पर जो है काफ़ी सारी आपको स्पेस की ज़रूरत पड़ती है।
बट अगेन मेरे लिए 61 मेगापिक्सल अभी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। आ, कभी कोई इस तरह का असाइनमेंट है जहाँ पे बहुत ही बड़ा बिलबोर्ड बनाना है तो 61 मेगापिक्सल्स या मोर देन 40-50 मेगापिक्सल्स की आपको ज़रूरत पड़ती है। सो, कहने का मतलब ये है कि अगर आप रॉ पे भी शूट कर रहे हैं तो यहाँ पर 33 मेगापिक्सल्स होने के बावजूद भी आपकी जो हार्ड डिस्क है या आपकी जो एक्सटर्नल हार्ड डिस्क है वहाँ पर उसके ऊपर ज़्यादा प्रेशर नहीं पड़ेगा। Still you can manage entire data. अब दोस्तों बात करेंगे इसके चौथे सबसे इंपॉर्टेंट फीचर की जिसने मुझे खास तौर पे इंप्रेस किया, वो है इसके ऑटो फोकसिंग सिस्टम ने। अब यहाँ पर स्पेशली मैं दो चीज़ें हाईलाइट करना चाहूँगा। एक तो इसके अंदर आपको जब आप फोकस एरिया में जाते हो देखिए इस तरह से, तो यहाँ पर आपको मिल जाता है ट्रैकिंग एक्सपेंड स्पॉट। तो ये मुझे बहुत ही अच्छा फीचर लगा। इसके अंदर होता क्या है कि जब आप अपने देखिए इस तरह से आप अपने सब्जेक्ट को फोकस में, जैसे आप शटर रिलीज बटन जो हाफ दबाते हो आपका फोकसिंग चालू हो जाता है। अगर आपका सब्जेक्ट थोड़ा बहुत भी हिलेगा डुलेगा तो उसके साथ साथ जो है फोकस को अच्छे से ट्रैक करता है और आपकी कोई भी पिक्चर है वो आउट ऑफ फोकस नहीं जाएगी। उसके बाद दूसरी चीज़ जो मुझे अच्छी लगी यहाँ पर फोकस एरिया के अंदर, वो है इसके अंदर वाइड फोकस का ऑप्शन, जो मुझे काफ़ी अच्छा लगा, स्पेशली जब मैं पोर्ट्रेट्स लेता हूँ या मैं आउटडोर में शूट करता हूँ जहाँ मैं अपने मॉडल को सेंटर में खड़ा करता हूँ, मुझे पूरा सीन चाहिए होता है, तो वहाँ पर जो है ऑटोमेटिकली ये आपके सब्जेक्ट को भी फोकस में लेता है और एंटायर सीन को भी अच्छे से फोकस में लेता है। सो इन शॉर्ट आपकी जो पिक्चर्स हैं वो कभी भी आउट ऑफ फोकस नहीं होंगी। बहुत ही क्वाइट है, बहुत ही फास्ट है और बहुत ही एक्यूरेट इसका जो है autofocus है, वो मुझे खास तौर पे बहुत ही अच्छा लगा। अब इसका जो पांचवा फीचर मुझे बहुत ही इंप्रेसिव लगा वो है दोस्तों इसका मेन्यू सिस्टम। अब देखिए जो Sony A7S III के पहले के कैमरा थे, चाहे Sony A7 III था, A7 II था, even Sony A7R IV भी आप देखोगे तो उसका जो मेन्यू सिस्टम था वो मुझे थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लगता था। बट यहाँ पर अगर आप देखोगे Sony A7S III के बाद जितने भी कैमरा आए हैं, चाहे Sony A7 IV जिसकी मैं बात कर रहा हूँ या इवन Sony A7C या A7C II अभी आए, A7CR वगैरह वगैरह जितने भी कैमरा आए हैं, वहाँ पर सोनी ने जो है उसका मेन्यू सिस्टम को बहुत ही ईजी टू अंडरस्टैंड बनाया है, बहुत ईजी टू यूज़ बनाया है। तो Sony S A7 IV पे जब मैंने काम करना शुरू करा तो यकीन मानिए आधे पौन घंटे के अंदर मुझे सारा चीज़ें समझ में आ गई, कौन सी चीज़ कहाँ पर है, कौन सा फीचर कहाँ पर है, वीडियो पे जाना है और फ़ोटो पे जाना है, किस तरह से मुझे अपने सेंसर को क्लीन करना है, किस तरह से मुझे टेदर वेदर करना है, सारा वो सारी चीज़ें जो है मैं बहुत आसानी से समझ पाया, बिकॉज इसके मेन्यू सिस्टम को काफ़ी इम्प्रूव किया गया है। और ये चीज़ जो है Sony A7 IV को बहुत ही खास बनाती है, क्योंकि जब आप मिररलेस पे जाते हो, बहुत सारे जैसे कि मैं DSLR पहले यूज़ करता था, मैं मिररलेस पे आया तो थोड़ा सा मुझे आ, आ, ये था कि यार पूरा सिस्टम चेंज हो रहा है। But Sony A7 IV में मुझे वो फीलिंग कहीं से भी नहीं आई, बिकॉज मैं DSLR से जैसे ही सीधा इस पर आया तो मुझे लगा कि यार ये तो बहुत ही easy to understand menu system है। और मैंने विद इन मतलब आप कह सकते हो कि एक दिन में ही सब चीज़ें जो है इसके फीचर्स है उनको ट्राई करना शुरू कर दिया। तो कैमरा मेन्यू सिस्टम जो है वो आपको बहुत ही इसका हेल्पफुल लगेगा। और जिन लोगों के पास already Sony A seven M four camera है वो भी कमेंट करके बताएं कि आप लोगों को उसका मेन्यू सिस्टम कैसा लगा, आसान लगा कि टफ लगा। I am sure आपको बहुत ही आसान लगा होगा, बट कमेंट करके ज़रूर बताइएगा जिससे और लोगों की भी थोड़ी हेल्प हो। अब बात करते हैं इसकी सिक्स्थ हाईलाइट की, जो मुझे बहुत ही इंप्रेसिव लगी दोस्तों। Now this camera is really best for hybrid shooter. तो अगर आप फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ दोनों शूट करते हो तो यहाँ पर आपको कमाल के वीडियो फीचर्स भी मिलते हैं। यहाँ पर आप शूट कर पाओगे फोर के सिक्सटी पी या फोर के फिफ्टी पी के ऊपर आसानी से शूट कर पाओगे। अगर आपको स्लोमो वाली फुटेज लेनी है तो यहाँ पर आप आराम से शूट कर पाओगे। बात करें इसकी वीडियो कोडेक्स की तो यहाँ four two two ten bit पे आप इंटरनली शूट कर पाओगे। अब थोड़ा सा चीज़ है जो मुझे थोड़ी सी एक चीज़ वो ठीक नहीं लगी। ठीक नहीं लगी से मतलब ये है कि कह सकते हैं कि थोड़ा सा मुझे एक ड्रॉबैक सा लगा, वो ये है कि जब आप शूट करते हो फोर के सिक्सटी पी पे या फोर के फिफ्टी पी पे तो वो जो फुटेज है वो जो है वो आपको क्रोपिंग के साथ में आती है। ये सरल भाषा में कहें तो जब आप फोर के सिक्सटी पी पे शूट करते हो तो वो A P S C mode के अंदर चला जाता है। लेकिन अगर आप four K thirty P, four K twenty five P पे शूट कर रहे हो तो आपको विदाउट क्रोपिंग आपको पूरी फोर के की फुटेज मिलेगी, जो कि इस कैमरा को एक अच्छा खासा प्रोफेशनल लेवल का कैमरा बनाती है in terms of video shoots. तो यहाँ पर वीडियोग्राफी के आपको अच्छे खासे फीचर्स मिल जाते हैं। अगर आप एस लॉग वगैरह पे शूट करते हैं, वहाँ पर जैसे आप जाओगे तो ऑटोमेटिकली जो है इसका मिनिमम I S O जो 800 है उसके ऊपर ही कैमरा चला जाता है। एक चीज़ जो मुझे काफ़ी अच्छी लगी इसमें वो ये है कि जब आप फ़ोटो शूट करें और आपको वीडियो पे जाना है तो बस आपको ऊपर से आपको एक डायल को इस तरह से घुमाना है और आप फ़ोटो से वीडियो मोड में चले जाते हो। दूसरी चीज़ ये अच्छी लगी मुझे कि मान लीजिए आपने फ़ोटो फ़ोटो पे आपने सेटिंग्स रखी है, I S O रखा है, आपने ढाई सौ रखा है, अपर्चर आप एफ एट पे शूट कर रहे हो, I S O आपने हंड्रेड रखा है, और अगर आपने वीडियो पे कुछ और सेटिंग्स रखी हो तो जब आप फ़ोटो से वीडियो में जाते हो तो आपकी वीडियो सेटिंग्स ऑटोमेटिकली वहाँ पर आ जाती है, यानी कि सेटिंग्स चेंज नहीं होती। और जब आप वीडियो से फ़ोटो में जाते हो तो जो आपने सेटिंग्स रखी है प्रीवियसली वही सेटिंग्स आपको ये दिखाता है। तो ये चीज़ मुझे इसके अंदर बहुत ही अच्छी लगी और इससे आपका ना केवल काफ़ी समय बचता है, जैसे मैं कॉन्टेंट क्रिएट करता हूँ तो मुझे कई बार थंबनेल भी लेने होते हैं, मुझे कुछ फ़ोटोज़ भी शूट करने पड़ते हैं, at the same time I am shooting videos. So बस मुझे यहाँ से फ़ोटो टू वीडियो मोड में जाना है और वीडियो टू फोटो मोड में जाना है and my job is done. अब इसका एक एडवांटेज और आपको मिलता है वो ये कि मान लीजिए आपके पास में एक थर्टी फाइव एम एम का लेंस है और आपको फिफ्टी एम एम की फोकल लेंथ चाहिए, तो आपको क्या करना है, आपको सीधा जो है A P S C mode के अंदर अपने चले जाना है और वहाँ पर जब आप थर्टी फाइव एम का लेंस लगाओगे तो आपको फिफ्टी एम एम की फोकल लेंथ मिल जाएगी। आपके पास भी फिफ्टी एम एम का लेंस है तो आपको फिफ्टी एम एम का लेंस लगाना है और अगर आप सुपर थर्टी फाइव पे शूट कर रहे हो तो वहाँ पर जो है आपको करीब एट्टी, सेवेंटी फाइव, वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर लीजिए, उतनी आपको फोकल लेंथ मिल जाती है। तो ये भी एक छोटा सा एडवांटेज है। हालांकि मैं बिलीव करता हूँ कि यार आप लेंसेज जो है हमेशा खरीद के रखो अपने पास में, ताकि उसका एक मज़ा अलग ही होता है।
बट कई बार ज़रूरत पड़ती है जब हमको थोड़ी सी शैलो डेप्थ ऑफ फील्ड चाहिए या हमको थोड़ा बैकग्राउंड को ब्लर करना है तो वो भी आप इसमें आराम से कर पाओगे। लास्ट बट नॉट लीस्ट यहाँ पर आपको मिल जाते हैं कस्टम सेटिंग्स का ऑप्शन। हालांकि ये ऑप्शन और भी सोनी के कैमराज में है, बट मैं इसलिए मेंशन कर रहा हूँ कि ये मेरे पूरे शूटिंग का जो मेरा जो वर्क फ्लो है उसको बहुत ही आसान बनाता है। यानी कि मान लीजिए मैं शूट करता हूँ फोर के फिफ्टी पी के ऊपर, कई बार कई बार मैं शूट करता हूँ फोर के ट्वेंटी फाइव पी पे, और कई बार मेरे फोटोग्राफी जो सेटिंग्स हैं वो अलग होती हैं, और कई बार मैं शूट करता हूँ मान लीजिए एच डी के ऊपर, तो मैं चारों जो है मेरे कस्टम मोड में चारों सेटिंग्स मैंने अलग-अलग डाली हुई हैं। तो जब मैं शूट करता हूँ तो बस मुझे कुछ नहीं करना होता, मुझे यहाँ पर देखिए डायल इस तरह से वन टू थ्री फोर, बस मुझे अपने कस्टम्स को जो है कस्टम डायल को यहाँ पर, अ, अ, जो है चेंज करना होता है और मैं फटाफट जो है उन सेटिंग्स में पहुँच जाता हूँ, जिससे मेरा शूटिंग लोकेशंस पे जो है मेरा टाइम जो है वो बहुत बचता है। मुझे मेन्यू में जाकर जो है वो सारी सेटिंग्स को शुरू से लेकर एंड तक चेंज नहीं करना पड़ता। तो ये फीचर भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा। उसके अलावा दोस्तों आपको पता ही है इसके जो बाकी के फीचर्स हैं वो सब मैंने यहाँ लगा दिए स्क्रीन के ऊपर, मैंने इसलिए मेंशन नहीं किया है क्योंकि वो उसके बारे में, क्योंकि कैमरा ऑलरेडी दो ढाई साल पहले आ चुका है तो सबको पता है, वो मैंने मेंशन नहीं किया है। मैंने आज सात आठ पॉइंट सिर्फ वो मेंशन किए हैं जो इस कैमरा को खास बनाते हैं। सो आखिर में मेरे जो फाइनल वर्ड्स रहेंगे वो यही रहेंगे दोस्तों कि अगर आप एक हाइब्रिड शूटर हैं, आपके पास में सिर्फ एक ही कैमरे का बजट है और आप एक क्वालिटी कैमरा ढूंढ रहे हैं जिसमें आपको फोटोग्राफी के प्रोफेशनल फीचर्स मिलें और साथ में आपको वीडियोग्राफी के भी प्रो लेवल के फीचर्स मिलें, तो मेरे हिसाब से 2024 में आज भी ये कैमरा एक किंग है मैं कह सकता हूँ, बिकॉज यहाँ पर आपको वो सारे फीचर्स इसके अंदर मिल रहे हैं। और सबसे बड़ी बात है कि बहुत ही सही प्राइस के अंदर ये कैमरा आपको मिल जाता है। सो आप अपना पूरा इकोसिस्टम जो है फ़ोटो और वीडियो का इस पर आराम से बिल्ड कर सकते हो। अब इससे जुड़े कोई भी सवाल हो वो आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, डेफिनेटली आपके सवालों का जवाब देने की मैं पूरी कोशिश करूँगा। ओवरऑल मेरा अभी तक का एक्सपीरियंस इसके साथ बहुत ही अच्छा लगा और चार महीने के बाद जब मैंने सोचा कि इसके ऊपर एक वीडियो बनाना चाहिए तो मैंने पूरा ऑनेस्टी के साथ में आपको जो भी चीज़ें हैं वो मैंने आपको बताई हैं। और जिन लोगों के पास में Sony A7 IV camera है वो भी नीचे कमेंट करके लिखें उनका एक्सपीरियंस इसके साथ में कैसा रहा, ताकि और भी हमारी कम्युनिटी है जो लोग नया कैमरा लेने की सोच रहे हैं उनकी थोड़ी हेल्प हो सके। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.